हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही है। बच्चों, class-12th physics ncert में आपका ch-11 चल रहा है, जिसमें आज का टॉपिक है प्रकाश विद्युत प्रभाव का प्रायोगिक अध्ययन, जिसमें पहला नंबर रहेगा हर्ट्ज का प्रयोग, दूसरा है हालवाक्स का प्रयोग और तीसरा है लिनार्ड का प्रयोग। इनके तीनों के प्रयोग को समझेंगे बच्चों, पूरा कंप्लीट कार्यविधि के सहित। एग्जाम में कैसे लिखना वो भी आप सीखोगे, लिनार्ड का प्रयोग भी, ठीक है। लिनार्ड साहब और आर ए मिलकर ने प्रकाश विद्युत प्रभाव का मतलब एक विस्तृत अध्ययन किया था। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो अपन को ये समझना है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव किसे कहते हैं। वैसे जो बच्चे इसके पहले का लेक्चर देखे हैं तो उनको क्लियर होगा भाई साहब कि हम क्या पढ़ा रहे हैं, कितना पढ़ा दिए हैं, और जो बच्चा रेगुलर नहीं है हमारे चैनल पे तो उसको समझ में नहीं आएगा। तो आप लोगों को मैंने पढ़ाया था प्रकाश विद्युत प्रभाव कि जब उचित आवृत्ति का एक विकिरण धातु के सतह पर आपतित होती है तो धातु के सतह से इलेक्ट्रॉन जो है बच्चों उत्सर्जित होने लगता है। यह जो परिघटना है वो कहलाता है प्रकाश विद्युत प्रभाव। जैसे मान के चलते हैं प्रकाश की किरण उचित आवृत्ति के साथ यहाँ पर आपतित होती है तो फिर इलेक्ट्रॉन जो है निकल करके बाहर की ओर चलने लग जाते हैं। जैसे मैं कहता हूँ ये इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित होता है ना, तो इसको मैंने दर्शा दिया, इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल करके बाहर की ओर चलने लग गया। तो जब धातु की सतह पर उचित आवृत्ति के विकिरण आपतित होती है तो धातु के सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। यह परिघटना बच्चों प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है, क्योंकि हर जगह इलेक्ट्रॉन है। धातु पर मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, ये तो सबको पता है। और जैसे ही यहाँ पर विकिरण आपतित होती है तो इन इलेक्ट्रॉनों को गतिज ऊर्जा मिलता है, मतलब इनके इलेक्ट्रॉनों में गति में वृद्धि हो जाती है, फलस्वरूप अपने स्थान को छोड़ करके बाहर निकलने लग जाते हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन एनर्जी प्राप्त करते हैं, उसी एनर्जी से ये इलेक्ट्रॉन बाहर चले जाते हैं। जब तक उसका एक लिमिट है तो अपने अंदर है, लेकिन जब उसको आप गर्म करते जाओ, गर्म करते जाओ तो बाहर जाएगा ही जाएगा। जैसे मान लीजिए एक बर्तन है, उसमें पानी गर्म कर रहे हो, धीरे धीरे आप टेम्परेचर दे रहे हो तो धीरे धीरे पानी उबल रहा है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा आप हीट कर दोगे तो फिर पानी उछल करके बाहर भी जा सकता है बर्तन से। होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है। ऐसे ही एक धातु है, धातु पर विकिरण आपतित हो रही है, ठीक है, विकिरण आपतित हो रही है और ये जो विकिरण है, ऊर्जा जो है वो इलेक्ट्रॉन को दे रही है। इलेक्ट्रॉन ऊर्जा पा करके उसकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है, फलस्वरूप इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने लग जाते हैं। यह जो परिघटना है प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। तो इसी को सर्वप्रथम अठारह सौ सतासी में, अठारह सौ सतासी में किसने, हेनरिच हर्ट्ज ने सबसे पहले बताया था। उन्होंने पाया कि एक विसर्जन नलिका ले ली। विसर्जन नली किस प्रकार से होती है देखिएगा, मैं आपको पूरा विधिवत समझा रहा हूं। विसर्जन नली लेकर के कांच का निर्वात ट्यूब बच्चों, ये एक विसर्जन नली है, ठीक है, ये विसर्जन नली ले ली और यहाँ पर कैथोड लगा दिया और यहाँ पर एनोड लगा दिया। फिर उन्होंने क्या किया कि भाई साहब पराबैंगनी किरणें डाली। जैसे मान लीजिए यहाँ से एक विद्युत स्रोत लगा दिया गया, जैसे कैथोड है तो निगेटिव और इधर पॉजिटिव, यहाँ पे कुंजी लगा दिया। ठीक, अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, कैथोड किरणें आपतित कराई और कैथोड किरणें आपतित कराई तो देखा कि भाई यहाँ पर कुछ प्रतिदीप्त उत्पन्न हो रहे हैं, मतलब निर्वात में यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल करके जा रहे हैं, यानी विद्युत विसर्जन आसानी से होने लगा। तो फिर उन्होंने बताया कि भाई साहब ये विद्युत विसर्जन क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकले होंगे, अर्थात जैसे ही धातु के सतह पर प्रकाश किरणें आपतित हुई तो इलेक्ट्रॉन निकलने लग गया। तो ये उनका खोज था, सबसे पहला खोज। ये कैसे खोज हुआ, तो भाई हमने हालवाक्स इसके बाद आएंगे, लेकिन प्लकर एवं क्रुक्स का सिद्धांत आपने पढ़ा है, हो सकता है पढ़े हो, नहीं पढ़े हैं तो कोई बात नहीं है। प्लकर एवं क्रुक्स ने इसी प्रकार से निर्वात नली ले ली और अंदर के दाब को अत्यंत कम करा और फिर इसमें विद्युत विसर्जन की। विद्युत विसर्जन है क्या बच्चों, निर्वात या वायु में इलेक्ट्रॉन का प्रवाह, विद्युत धारा का प्रवाह आपका विद्युत विसर्जन कहलाता है। वैसे तो निर्वात या मान लीजिए वायु में कभी विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, लेकिन दाब को अत्यंत कम किया गया, तब देखा गया भाई साहब कि यहाँ से जो है विद्युत का विसर्जन होता है, धारा प्रवाहित होता है, विद्युत धारा प्रवाहित होता है, यानी इलेक्ट्रॉन एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं। तो सर्वप्रथम हर्ट्ज ने यही प्रयोग में किया भैया कि विद्युत विसर्जन तो होता है, लेकिन हम थोड़ा सा दाब कम ना करके इसमें क्या करते हैं, इसमें क्या कर दिए, डायरेक्ट बोले भैया इसमें प्रकाश किरणें आपतित कराई, पराबैंगनी किरणें डाली, तो उससे देखा कि भाई विद्युत विसर्जन आसानी से होने लगता है। कैथोड पर पराबैंगनी किरणें डालने पर उसमें से प्रकाश इलेक्ट्रॉन निकलते हैं जो एनोड की ओर आकर्षित होते हैं, ये एनोड की ओर आकर्षित होते हैं और विद्युत विसर्जन की मात्रा बढ़ जाती है। विद्युत विसर्जन की मात्रा बढ़ना, इसका मतलब ये है कि निर्वात जो है कांच की नली के अंदर प्रतिदीप्त की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, यानी कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन का प्रवाह ज़्यादा हो जाता है। तो ये सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया, हर्ट्ज ने किया। इसके बाद बच्चों ये अठारह सौ सतासी की बात थी। फिर आगे चलकर अठारह सौ अट्ठासी में हालवाक साहब आए और हालवाक साहब ने एक बढ़िया से अलग से ही एक छोटा सा उपकरण बनाया, ठीक है, वही कैथोड और एनोड को व्यवस्थित किया। देखिए हालवाक्स ने प्रकाश विद्युत प्रयोग का प्रायोगिक अध्ययन किया। उनके द्वारा प्रयुक्त उपकरण में प्रदर्शित किया गया कि क्वार्ट्ज की एक निर्वात नलिका ले ली, मतलब उन्होंने फिर से एक निर्वात नलिका ले ली, ठीक है। निर्वात नली, निर्वात नली मतलब कहने का तात्पर्य कि अंदर किसी प्रकार से कोई माध्यम नहीं है, ये आपका निर्वात उन्होंने नली ले ली जिसके अंदर जस्ते की बनी दो प्लेट, ये आपके पास दो प्लेट है, ये कैथोड और एक एनोड। कैथोड क्यों? क्योंकि ऋणावेशित है, इसको मान लीजिए सेल के ऋणात्मक सिरे से जोड़ दिया गया है, इसलिए ये ऋणावेशित है, और कैथोड धनावेशित है क्योंकि ये धनावेश से जोड़ दिया गया है। अभी फिलहाल देखा जाए तो ये आपका निर्वात नली है, इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा है, कुंजी भी दबा हुआ है, बिल्कुल स्विच ऑन है, और नीचे लगे इस धारा मापी में किसी प्रकार से कोई विक्षेप नहीं होता है। तो उनका जो ये उपकरण है वो किस प्रकार से निर्वात नली ले ली, इसमें धातु की दो प्लेटें हैं ए और बी, यानी एनोड और cathode, A for anode C for cathode, और इसका संबंध एक बैटरी से कर दी गई, साथ में धारा मापी लगा दिया गया है। क्यों? क्योंकि भाई साहब ये तो पता चले कि जब इलेक्ट्रॉन निकलेगा एनोड तक जाएगा तो परिपथ पूर्ण होगा, फलस्वरूप इस धारा मापी में क्या होगा, विक्षेप होगा। यदि विक्षेप नहीं हुआ तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन नहीं निकल रहे हैं, और यदि विक्षेप हो गया तो इसका मतलब परिपथ पूर्ण होगा। भाई जब तक परिपथ पूर्ण नहीं होता तब तक विक्षेप नहीं होगा, ये तो क्लियर है। यहाँ पे माइनस और ए प्लस, बैटरी का ऋणात्मक सिरा धनात्मक सिरा, जब तक इस परिपथ में पूरा नहीं घूमेगा इलेक्ट्रॉन तब तक बच्चों इसमें विक्षेप उत्पन्न नहीं होगा। कहने का तात्पर्य हुआ कि जब कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकलकर एनोड तक पहुंचेंगे तब तो परिपथ पूर्ण होगा। इसी को प्रायोगिक अध्ययन करने के लिए हॉलबाख साहब ने बोला एक निर्वात नलिका ले ली है ना, जो टी है, जिसमें दो धातु के एनोड और कैथोड लगा दिया, मतलब जिंक जस्ते के प्लेट लगा दिया, एनोड और कैथोड हो गया। इसका संबंध एक बैटरी से कर दिया गया, भाई कैथोड ऋणात्मक से और एनोड को धनात्मक से जोड़ दिया गया, साथ में बैटरी के धन सिरे पर एक धारा मापी लगा दिया गया। ठीक है, अब होता क्या बच्चों, जब कैथोड सी पर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है, पराबैंगनी किरणें डाली जाती है तो विद्युत धारा बहने लगती है, अर्थात यहाँ पर जैसे इलेक्ट्रॉन सॉरी उचित विकिरण की आवृत्ति या उचित आवृत्ति की यहाँ पर पराबैंगनी किरणें आपतित हुई तो यहाँ से फोटो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, प्रकाशिक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, अर्थात कैथोड से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं और ए तक इलेक्ट्रॉन पहुंचता है, फलस्वरूप परिपथ पूर्ण होता है, और परिपथ पूर्ण होता है तो यहाँ पर धारा मापी में विक्षेप होता है। और जैसे ही पराबैंगनी किरणों को हटा ली जाती है बच्चों तो धारा में विक्षेप नहीं, सॉरी, धारा मापी में विक्षेप नहीं होता। इससे पता चला कि इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होना बंद हो गया है। अब फिर से एक बार समझा दूं, क्लियर है? वैसे तो आप लोग स्पष्ट रूप से समझ गए होंगे कि भाई हालबाक्स ने अपने प्रयोग में कैसे कैसे किया। देखिए उन्होंने क्या किया कि एक निर्वात नली ले ली, निर्वात नली मतलब अंदर किसी प्रकार से कोई माध्यम नहीं है, जो टी है, जिसमें धातु की दो प्लेटें ए और सी, जो कि एनोड और कैथोड लगा दे। अब बच्चों इन जो एनोड और कैथोड को एक बैटरी से जोड़ा जिसमें धारा मापी लगा हुआ है। होता क्या है कि एनोड को बैटरी के धन सिरे से, कैथोड को बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ दिया। अब कार्यविधि में होता है क्या बच्चों कि जब, जब यहां पर कैथोड पर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है, आपतित कराई जाती है, तो यहां से विद्युत धारा बहने लग जाता है, क्योंकि कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकलकर एनोड तक पहुंचता है, फलस्वरूप परिपथ पूर्ण हो जाती है। और परिपथ पूर्ण होने के कारण जब इसमें धारा बहने लग जाती है पूरे परिपथ में तो धारा मापी में विक्षेप होता है। इससे निष्कर्ष निकलता है कि कैथोड से फोटो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ठीक है। और जैसे ही पराबैंगनी किरणों को हटा लिया जाता है तो पराबैंगनी किरणों को हटाते ही, ये पराबैंगनी किरण बच्चों, पराबैंगनी किरणों को हटाते ही यहाँ से परिपथ क्या हो जाता है, अपूर्ण हो जाता है। फलस्वरूप धारामापी में कोई विक्षेप नहीं होता। क्लियर? यहाँ तक क्लियर है? आप लोग लिखना चाहते हैं तो नोट्स बनाना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लें, इसमें कुछ है ही नहीं है यार, सिंपल तरीके से तो आपको समझाया जा रहा है। देखो यहाँ पर बताया गया कि जब कैथोड सी पर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है तो परिपथ में विद्युत धारा बहने लगती है, जिससे धारामापी विक्षेप होता है। पराबैंगनी किरणों को हटा लिया जाए तो विक्षेप नहीं होगा, धारा नहीं बहेगा। जब कैथोड सी पर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है तो उसमें इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। पूरा व्याख्या है, कार्य विधि है। एनोड ए के धनात्मक विभव पर होता है, मतलब एनोड ए जो है धनात्मक विभव पर होता है, इलेक्ट्रॉन उसकी ओर आकर्षित होते हैं। विद्युत परिपथ पूर्ण होने के कारण बाह्य परिपथ में धारा बहने लग जाती है। पराबैंगनी किरणों को हटा लेने पर सी में से एक भी इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होता, अतः बाह्य परिपथ में धारा प्रवाहित नहीं होता है। कुल मिलाकर वही चीज है जो मैंने आपको समझाया कि जैसे ही कैथोड पर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलता है। कैथोड जो हमारा धनात्मक विभव पर है इसलिए इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। फलस्वरूप बाहर परिपथ में धारा बहने लगती है, परिपथ पूर्ण होता है। परिपथ पूर्ण होने से विक्षेप उत्पन्न होता है और जैसे ही पराबैंगनी किरणों को हटा लें तो परिपथ में पूर्ण नहीं होने के कारण विक्षेप बंद हो जाता है, शून्य हो जाता है। इससे निष्कर्ष निकला कि हाँ भाई, प्रकाश किरणें आपतित होती तो धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। इसके बाद चलते हैं बच्चों, स्क्रीनशॉट लेना इसकी कार्यविधि का ले लीजिए आप लोग, व्याख्या का ले लीजिए। लिनार्ड का प्रयोग देखते हैं। इसमें मिलिकन साहब थे और लेनार्ड दोनों ने अपने साथ प्रयोग किया। प्रकाश विद्युत प्रभाव का अध्ययन करने के लिए उन्होंने एक क्वार्ट्ज की बनी फिर से एक नलिका ले ली, क्वार्ट्ज की बनी एक नलिका। सेम प्रोसेस है, सब कुछ सेम है, कुल मिलाकर सब कुछ <laughs> वही वहीं पे आकर रुकते हैं बच्चों, ठीक है। जिसके अंदर सुग्राही प्लेट सी तथा धातु का प्लेट ए होता है। डब्ल्यू क्वार्ट्ज की खिड़की होती है जिससे होकर प्रकाश किरणें अंदर, प्रकाश किरणें प्लेट के माध्यम से सी पर आपतित होता है। देखिए यहाँ पर यह बताया गया कि क्वार्ट्ज का एक निर्वात नली है, इसमें एक खिड़की लगा हुआ है, इसमें कैथोड एनोड लगा हुआ है। खिड़की का मतलब यह है कि यहाँ से प्रकाश किरणें अंदर डाल सके, ठीक है। अब यहाँ से बच्चों यहाँ पे प्रकाश किरणें आपतित होती है तो सेम प्रोसेस होगा, इलेक्ट्रॉन निकलेगा, परिपथ में पूर्ण होगा। फलस्वरूप यहाँ पे हमें पता चलेगा कि हाँ, कि इस पे धारा बह रही है कि नहीं। अब इसमें थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि वहां पर धारा मापी लगा था, इसमें माइक्रोमीटर, इसमें धारा का माप किया जाता है। वहां पर विक्षेप से पता चला था कि भाई साहब कुछ मात्रा में धारा बह रही है, लेकिन यहाँ पर माइक्रोमीटर लगा होता है। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि एक क्वार्ट्ज की नलिका है, डब्लू है, ठीक है। इसमें दो धातु के प्लेट हैं, कैथोड और एनोड। इसको हम धारा नियंत्रक की सहायता से धनात्मक या ऋणात्मक विभव पर इनको हम रख सकते हैं। ये कुंजी लगा हुआ है, यहाँ पे बैटरी है बच्चों, तो धारा नियंत्रक हमारा यही करता है कौन किधर धनात्मक ऋणात्मक विभव पर रखना है।
साथ में परिपथ में माइक्रोमीटर लगा रहता है। जब खिड़की डब्लू, ये खिड़की दिख रहा है ना, ये खिड़की से अंदर पराबैंगनी किरणें डाली जाती है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। ये जो है धनात्मक विभव पर रखा जाता है तो इलेक्ट्रॉन आकर्षित होकर ए तक पहुंचता है। फलस्वरूप परिपथ में धारा बहने लग जाती है और माइक्रोमीटर की सहायता से धारा की माप कर ली जाती है और इससे ये क्लियर होता है कि इसमें धारा बह रहा है। बस इतना ही है। तो सबका प्रयोग वही है बच्चों। थोड़ा सा आप लोगों को स्क्रीनशॉट ले लेना है, नोट्स बना लेना है। बाकी इसका नोट्स मात्र हंड्रेड रुपीज़ में आपको प्रोवाइड किया जाता है। गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं। कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। ये मेरा पर्सनल नंबर है। डिस्क्रिप्शन पे हमारे Shiv Coaching Classes का ऐप मिल जाएगा। ओके बच्चों, तो आज के लिए इतना ही फिलहाल। आप लोग तैयार कर लीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।